Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 11 अप्रैल 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनाकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि भारत में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब था 11 अप्रैल। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार से सम्मानित करने के लिए किस धावक का चयन किया गया है, तो इसका सही जवाब था दूती चंद। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का, किस राज्य ने हाल ही में महमूदपुर गांव का नाम बदलकर परसौली कर दिया है, जिसका संबंध मशहूर कवि सूरदास से था? जिसका सही जवाब है option number C Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार ने मथुरा के एक गांव महमूदपुर का नाम बदलकर परसौली कर दिया है। उपलब्ध दस्तावेजों के अनुसार सोलहवीं सदी के अंधे भक्ति कवि और गायक सूरदास ने अपने आखिरी दिन इसी गांव में बिताए थे और इसे तो परसौली के नाम से जाना जाता था। इस नाम का समकालीन अभिलेखों यानी कंटेम्प्ररी रिकॉर्ड्स में भी उल्लेख मिलता है। हालांकि मुगल काल के दौरान इसका नाम बदल दिया गया था और राजस्व रिकॉर्ड ने इसे महमूदपुर के रूप में पंजीकृत किया था। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो शहीद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो इसका सही जवाब था उत्तर प्रदेश। बात करें यहाँ पर उत्तर प्रदेश की तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है ताजमहल, फेमस डैम्स और रिवर्स में आता है Rihand dam, Rihand. National parks में आता है Dudhwa national park, tiger reserves में आता है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पुस्तक पितृवध के लिए देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number C Ashutosh Bhardwaj. तो प्रसिद्ध देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार को हिंदी गद्य पत्रकार और आलोचक आशुतोष भारद्वाज को दिया गया है। यह सम्मान उन्हें उनके कार्य पितृवध के लिए दिया गया। आशुतोष भारद्वाज एक अंग्रेजी पत्रकार रहे हैं और बस्तर के उनके अनुभव हिंदी और अंग्रेजी दोनों में चर्चा में रहे हैं। यानी तस्वीर में देख लीजिए। यह पुस्तक अंग्रेजी में द डेथ ट्रैप के नाम से प्रकाशित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस केंद्रीय मंत्री ने दुनिया के पहले माइक्रो सेंसर आधारित explosive trace detector ETD nano sniffer launch किया है? तो इसका सही जवाब है option number B Ramesh Pokhriyal Nishank. तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने नई दिल्ली में विश्व का पहला माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक का पता लगाने में सहायक उपकरण explosive trace detector ETD nano sniffer launch किया।
इसे नैनोस्निफ तकनीक से विकसित किया गया है। यह आईआईटी बॉम्बे का स्टार्टअप है। नैनो स्निफर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत के निर्माण की दिशा में कदम है। यहाँ आपको ध्यान रखना है कि नैनो स्निफर एक 100% made in India product है। यह मात्र 10 सेकंड में विस्फोटक का पता लगा सकता है और यह विस्फोटक के अलग अलग वर्गों में पहचान के साथ उन्हें वर्गीकृत यानी क्लासिफाई भी कर सकता है। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए, यह सैन्य, पारंपरिक और घर में बनाए विस्फोटक यानी military, conventional and home made explosive के सभी वर्गों का भी पता लगाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस सरकारी संस्था ने भारत में अपनी तरह का पहला ऑनलाइन विवाद समाधान ओडीआर हैंडबुक लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, नीति आयोग। तो नीति आयोग ने भारत में पहली बार अपनी तरह का ऑनलाइन विवाद समाधान ओडीआर हैंडबुक लॉन्च किया है। ओडीआर अदालतों के बाहर विवादों का समाधान है, जिसमें वैकल्पिक विवाद समाधान की तकनीकों यानी ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन टेक्निक्स का उपयोग करते हुए विशेष रूप से छोटे और मध्यम मूल्य के मामलों का डिजिटल तकनीक से समाधान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में पक्षी की एक दुर्लभ प्रजाति को भारत की पक्षी सूची में जोड़ा गया है, यह किस राज्य में खोजी गई थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, अरुणाचल प्रदेश। तो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के वैज्ञानिकों की एक टीम ने पक्षी की एक नई प्रजाति दर्ज की। इसके साथ ही भारत में पक्षियों की सूची में एक नया पक्षी जुड़ गया है और एवियन प्रजातियों की गिनती 1340 हो गई है। इसकी पहचान थ्री बैंडेड रोजफिंच के रूप में की गई है। अरुणाचल प्रदेश के उच्च ऊंचाई वाले शंकुधारी जंगलों में इस नई पक्षी प्रजाति की पहचान की गई। यह दक्षिणी चीन का निवासी है और भूटान में भी पाया जाता है। बात करें यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की, तो इसके फेमस डैम्स में आता है रंगनदी डैम, फोक डांस में आता है बारदो छम। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, गवर्नर है बी डी मिश्रा और चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रानी एलिजाबेथ द्वितीय के पति और ड्यूक ऑफ एडिनबर्ग कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो इसका सही जवाब है option number B, Prince Philip. तो ब्रिटेन के प्रिंस फिलिप का निधन हो गया, वह 99 वर्ष के थे। यानी तस्वीर में देख लीजिए, प्रिंस ने 1947 में ब्रिटेन की राजकुमारी एलिजाबेथ से शादी की थी, जो ब्रिटिश इतिहास में सबसे लंबे समय तक राज करने वाली महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा निम्नलिखित न्यायाधिकरणों में से किसे हाल ही में भंग कर दिया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, film certification appellate tribunal. तो कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा एफसीएटी को तत्काल प्रभाव से भंग कर दिया गया है। 1983 में केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी central board of film certification CBFC के आदेशों से आहत यानी एग्रीव्ड फिल्म निर्माताओं की अपील सुनने के लिए इस वैधानिक निकाय का गठन किया गया था।
इसका मुख्यालय नई दिल्ली में था। ट्राइब्यूनल की अध्यक्षता एक चेयरपर्सन के पास थी और इसमें चार अन्य सदस्य थे, जिनमें भारत सरकार द्वारा नियुक्त एक सचिव भी शामिल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस सरकारी निकाय ने नीति आयोग के 295 अटल टिंकरिंग लैब्स एटीएल को आधिकारिक तौर पर अपनाया है? जिसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए सीएसआईआर। सबसे पहले सीएसआईआर की फुल फॉर्म है council of scientific and industrial research. तो नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन एम के तहत निर्मित 295 अटल टिंकरिंग लैब्स एटीएल को आधिकारिक तौर पर वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर द्वारा अपनाया गया। एम और सीएसआईआर वैज्ञानिक और तकनीकी अवधारणाओं, विचारों या सामाजिक मुद्दों से संबंधित विभिन्न विषयों पर छात्रों के लिए वेबिनार की एक श्रृंखला का भी आयोजन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ज्ञानवापी मस्जिद जो हाल ही में खबरों में है वह किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब है option number B Uttar Pradesh. तो वाराणसी की अदालत ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण महानिदेशक यानी director general of archaeology of India को विवादित काशी विश्वनाथ मंदिर ज्ञानवापी मस्जिद परिसर का व्यापक पुरातत्व भौतिक सर्वेक्षण यानी कॉम्प्रिहेंसिव आर्कियोलॉजिकल फिजिकल सर्वे करवाने का आदेश दिया है। तो अदालत का आदेश वकील विजय रस्तोगी की याचिका पर आया। उन्होंने मांग की थी कि ज्ञानवापी मस्जिद में प्रवेश करने वाली भूमि हिंदुओं के हवाले की जाए। यह तस्वीर में देख लीजिए। उन्होंने दावा किया कि 1664 में सम्राट औरंगजेब ने 2000 वर्षीय काशी विश्वनाथ मंदिर के एक हिस्से को मस्जिद बनाने के लिए लिया था। रस्तोगी ने दिसंबर 2019 में स्वयंभू ज्योतिर्लिंग भगवान विश्वेश्वर की ओर से दीवानी अदालत में मस्जिद परिसर के सर्वेक्षण का अनुरोध करते हुए एक आवेदन दायर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ जल क्षेत्र में रणनीतिक साझेदारी शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए नीदरलैंड। तो भारत और नीदरलैंड जल से संबंधित क्षेत्र में अपने सहयोग को मजबूत बनाने के लिए पानी पर रणनीतिक साझेदारी का प्रबंधन करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल तरीके से नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूटे के साथ बैठक की और इस दौरान दोनों नेता व्यापार और अर्थव्यवस्था, कृषि, स्मार्ट शहर, विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य और अंतरिक्ष जैसे क्षेत्रों में विविधता लाने और विस्तार करने पर सहमत हुए। बात करें यहाँ पर नीदरलैंड की, तो इसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है एम्स्टर्डम और करेंसी है यूरो। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो उत्तर प्रदेश के महमूदपुर विलेज का नाम बदलकर परसौली कर दिया गया है। आशुतोष भारद्वाज को उनकी बुक पितृवध के लिए देवी शंकर अवस्थी अवार्ड दिया गया। वर्ल्ड का पहला explosive trace detector nano sniffer Ramesh Pokhriyal Nishank ने लॉन्च किया। Online dispute resolution ODR handbook India में नीति आयोग ने लॉन्च की है। अरुणाचल प्रदेश के एक रेयर स्पीशीज को इंडिया की बर्ड लिस्ट में शामिल किया गया है। Duke of Edinburgh Prince Philip का निधन हो गया। Ministry of law and justice ने फिल्म सर्टिफिकेशन एपिलेट ट्राइब्यूनल को डिसॉल्व कर दिया है। सीएसआईआर ने 295 अटल टिंकरिंग लैब्स को अडॉप्ट कर लिया है।
उत्तर प्रदेश का ज्ञानवापी मॉस्क हाल ही में खबरों में है और इंडिया और नीदरलैंड ने वाटर सेक्टर में स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप शुरू करने की घोषणा की है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, पुस्तक पितृवध के लिए देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, ज्ञानवापी मस्जिद जो हाल ही में खबरों में है वह किस राज्य में स्थित है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.